इस मॉड्यूल में हम फाइलम आर्थ्रोपोड्स के सब फाइलम हेक्सोपोड्स में Role of insects as pests discuss करेंगे। इंसेक्ट के बारे में हम पढ़ रहे हैं कि इंसेक्ट्स जो हैं ये पैरासाइट्स भी हैं, इंसेक्ट्स वेक्टर्स भी हैं और बहुत से इंसेक्ट्स जो हैं वो पेस्ट भी हैं। इंसेक्ट पेस्ट क्या होंगे जब ये भी डिजीज़ कॉज करेंगे। पेस्ट इंसेक्ट्स जो हैं एनिमल्स पे भी हो सकते हैं, इसके अलावा ये प्लांट्स पे भी हो सकते हैं। कुछ जो है इंसेक्ट एज अ पेस्ट, इन्होंने जब ये डोमेस्टिक एनिमल्स को एज अ पेस्ट मुख्तलिफ़ किस्म का अटैक करेंगे या डिजीज़ कॉज करेंगे, उससे ना सिर्फ एनिमल की क्वालिटी इंक्रीज़ होगी बल्कि उनकी क्वालिटी ऑफ प्रोडक्शन भी है, like egg production, milk production, meat production, उसके ऊपर भी इफ़ेक्ट आएगा। और इसके साथ साथ जो बहुत से एनिमल की प्रोडक्ट्स हैं, मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स जो हैं एनिमल की, मिल्क, चीज़, इनके ऊपर भी इन पेस्ट का इफ़ेक्ट आएगा। अब अगर इंसेक्ट एज अ पेस्ट हम प्लांट्स पे देखें तो मुख्तलिफ़ किस्म के क्रॉप्स के ऊपर, फ्रूट्स के ऊपर इंसेक्ट्स जो एज अ पेस्ट जो है वो अटैक करेंगे। अटैक जो है वो प्लांट्स के डिफरेंट पार्ट्स पे करेंगे, उसकी रूट्स पे भी अटैक करेंगे, एंटायर प्लांट पे भी अटैक करेंगे, उसके लीव्स पे भी करेंगे और उसकी स्टेम पे भी करेंगे। और उस इंसेक्ट पेस्ट की मुख्तलिफ स्टेजेस होंगी, एग, लार्वे, प्यूपे, अडल्ट, जो कि मुख्तलिफ स्टेजेस पे उस प्लांट को एज अ पेस्ट अटैक करेंगे और मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां जो हैं वो इनके साथ एसोसिएटेड हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल इसके एक इम्पॉर्टेंट डिज़ीज़ जो है वो है Dutch elm disease, potato virus, asters yellow. ये सारी डिजीज़ जो हैं मुख्तलिफ प्लांट्स के अंदर they are caused by the insects that act as pest. अब इंसेक्ट पेस्ट जो हैं वो क्रॉप्स को एज अ पेस्ट है, ज़ाहिर है दे हार्मफुल है, तो वो क्रॉप्स को डिस्ट्रॉय कर देंगे। ना सिर्फ पूरी क्रॉप को बाज़ औक़ात अगर डिस्ट्रॉय नहीं भी करते तो वो क्रॉप्स की जो प्रोडक्शन है उसकी क्वांटिटी को रिड्यूस कर देंगे, उसकी क्वालिटी को ये ख़राब कर देंगे। और जो इसमें पेस्ट हैं वो अपनी मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ को क्रॉप डिस्ट्रक्शन के लिए यूज़ करेंगे, like biting, chewing, boring, sucking and defoliation activities, यानी उसके सारे जो लीव्स वगैरह हैं उसको वो डैमेज कर देंगे। फिर इसके अंदर उनके प्लांट के मुख्तलिफ़ पार्ट्स के ऊपर इंजरीज़ आ जाएंगी, उसको हम कहते हैं स्पॉट इंजरीज़। लाइक आपने मलबरी के ट्री में देखा होगा, अगर उसके ऊपर इंसेक्ट्स का बहुत ज़्यादा अटैक आता है तो उसके लीव्स जो हैं वो मुख्तलिफ़ जगहों पे डैमेज हो जाते हैं, उसको हम कहते हैं स्पॉट इंजरीज़। और इससे जो है डिज़ीज़ के अटैक के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे।
सिमिलरली ये ना सिर्फ उसकी बल्कि लाइव क्रॉप जो है उसको डिस्ट्रॉय करेंगे, बल्कि बहुत से इंसेक्ट एज अ पेस्ट जो हैं, जो स्टोर्ड प्रोडक्ट्स होती हैं, जो स्टोर क्रॉप्स होती हैं, जैसे wheat, grain, rice, barley, pulses हैं, उनके ऊपर भी बहुत से insect as a pest attack करेंगे। उस सूरत में इनको हम कहेंगे स्टोर्ड ग्रेन पेस्ट। ये स्टोर्ड ग्रेन पेस्ट जो हैं ये बहुत ज़्यादा जो ग्रेनुलर फूड है उसके डैमेज के ज़िम्मेदार हैं। इसके अंदर पोटैटो ट्यूबर मॉथ जो कि आयरिश पोटैटो के ऊपर अटैक करता है। इसी तरह से क्रॉप्स के अलावा, कैश क्रॉप्स के अलावा या दूसरी भी क्रॉप्स के अलावा बहुत से फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, उनके ऊपर भी insects जो हैं वो एज अ पेस्ट अटैक करेंगे। और, अ, समटाइम्स ये क्रॉप्स जो हैं, फ्रूट्स, ये उनके लिए अनअट्रैक्टिव भी होंगी, अनरिमार्केबल भी होंगी, लेकिन वो उनको एज अ फूड यूज़ करेंगे। लाइक क्रूसीफरी फैमिली के जो, जो प्लांट्स हैं उसके ऊपर इंसेक्ट जब अटैक करेंगे तो उसके लीव्स को डैमेज करते हुए एक पर्टिकुलर डिजीज़ कॉज करेंगे जिसको हम कहेंगे डायमंड बैक मॉथ। और डायमंड बैक मॉथ जो है इसका, अ, नाम जो है साइंटिफिक वो है प्लूटिला जाइलोस्टीला। अब ये कुछ इम्पोर्टेंट इंसेक्ट पेस्ट हैं पोटैटो ट्यूबर मॉथ के। अब ये मॉथ की थ्री स्टेजेस हैं, आप देखें ये इसका लार्वा, प्यूपा, और ये भी इसकी जो है अडल्ट स्टेज है, लेकिन it is not fully developed. और ये है full potato tuber moth. Potato tuber moth का नाम है फोथोरीमोया ओपरकुलेला, और ये लेपिडोप्टेरान insects हैं। लेपिडोप्टेरान insects जो हैं ज़्यादातर क्रॉप्स के ऊपर, फ्रूट्स के ऊपर, वेजिटेबल्स के ऊपर अटैक करते हैं और ये किसी भी स्टेज में अटैक कर सकते हैं, लार्वे, प्यूपे, अडल्ट। लेकिन हर स्टेज पे इनकी जो अटैकिंग सरफेस है दैट इज़ डिफरेंट। तो इसको कंट्रोल करने के लिए insects as अ पेस्ट के मुख्तलिफ़ किस्म के मेथड हैं। ज़्यादातर इनको पेस्टिसाइड से कंट्रोल किया जाता है, लेकिन पेस्टिसाइड्स चूँकि एटमॉस्फेयर को भी, एनवायरनमेंट को भी डैमेजेस हो सकते हैं, तो इसके लिए जो मोस्ट एडवांस्ड मेथड्स हैं आजकल कंट्रोल करने के लिए, उनको हम कहते हैं बायोलॉजिकल कंट्रोल। बायोलॉजिकल कंट्रोल में दूसरे ही insects इनकी मुख्तलिफ स्टेजेस को एज अ फूड यूज़ कर लेंगे और एनवायरनमेंट के लिए ये हार्मफुल नहीं होंगे। तो insects को हमने मुख्तलिफ फेजेस में देखा कि ये एज अ पेस्ट किस तरह से क्रॉप्स के लिए डैमेजिंग है, और जब बहुत ज़्यादा पेस्ट का अटैक आता है तो जब अपने ये थ्रेशोल्ड लेवल तक पहुंच जाता है तो उससे कंट्री की इकोनॉमी जो है दैट इज़ आल्सो डिस्टर्ब्ड।